नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज जुडिशरी सीरीज में हम देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने 97 Constitutional Amendment को स्ट्राइक डाउन कर दिया। जी हाँ, लास्ट वीक में हुआ है कि जो 2013 की जजमेंट थी गुजरात हाई कोर्ट की, जिसमें पहले ही Gujarat high court 97th amendment to the constitution को स्ट्राइक डाउन कर चुका था, जिससे पार्ट नाइन बी जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुआ था। सुप्रीम कोर्ट के थ्री जज बेंच ने इसको अपहेल्ड किया है और कहा है कि 97th Amendment जो है वो पार्शियली इनवैलिड है। तो देखेंगे कैसे पार्शियली इनवैलिड है, कौन-कौन से उसमें चेंजेस की बात की गई है, किस ग्राउंड्स पे उसको यहाँ से हटाया गया, और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि कौन-कौन से जो पार्ट्स हैं वो छोड़ दिए गए हैं। बेंच ने यूनानिमसली कहा कि ये, अ, जो पूरा का पूरा 97 Constitutional Amendment हुआ था, ये आर्टिकल 368 क्लॉज 2 के प्रोसीजर को ब्रीच करता है। आइडियली जब भी आप इस तरह का अमेंडमेंट करते हैं जिसमें स्टेट्स की पावर को, लेजिस्लेटिव पावर्स को आपको टेक अवे करना होता है, डाइल्यूट करना होता है, तो उसके लिए आर्टिकल 368 क्लॉज 2 क्लियर मेंशन करता है कि one half of the state legislature जो है वो रेटिफिकेशन दे। और जब पार्लियामेंट ने 2011 में 97th Amendment को पास किया था तो इस रेटिफिकेशन को नहीं लिया गया था। तो इसी रेटिफिकेशन के ग्राउंड्स पे, यानी प्रोसीजरल ग्राउंड्स पे हम कहेंगे कि यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट है उसने इस आर्टिकल, इस, इस 97th Amendment को, अ, जो है वो नल एंड वॉइड किया है। अब यहाँ पे एक चीज छोड़ दिया, ये कहा गया है कि मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्स की अगर हम बात करें तो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव जो है वो अभी भी अलाउड रहेंगी। मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्स जो है वो बनाई जा सकती हैं, उसमें सुप्रीम कोर्ट को कोई दिक्कत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने बस ये कहा है कि नाइन बी जो है वो पार्शियली इनवैलिड हो जाएगा, उसे हम डॉक्ट्राइन ऑफ सेवरेबिलिटी के चलते जो इनवैलिड सेक्शन है जिसमें प्रोसीजरल एम्बिग्यूटी है, वो प्रोसीजरल एम्बिग्यूटी हम यहाँ से हटा रहे हैं। इनफैक्ट एक जज तो ये कहता, कहते थे कि पूरा का पूरा, अ, जो 97 अमेंडमेंट है उसको रिमूव कर दिया जाए, लेकिन मेजॉरिटी जजमेंट यही आई कि पार्शियली इसका रिमूवल होना चाहिए। जो भी, अ, जिन जिन एरियाज में फ्लॉज है वो हटा दो, जो एरियाज परफेक्ट है उनको रहने दो। अगर आप राजस्थान जुडिशरी कोर्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसके फॉर्म्स आने वाले हैं, तो इसके कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं। ये कोर्सेज कंप्लीटली राजस्थान जुडिशरी को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। इसके अलावा बाकी स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स के भी कोर्सेज नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक के थ्रू आप परचेज कर सकते हैं। studyiq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरे जितने भी वीडियोस आते हैं इन सबके पीडीएफ मेरे Telegram channel at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलते हैं पहले बैकग्राउंड में। देखो 97th Amendment आया था 2011 में, इसको चैलेंज तभी कर दिया गया था। पहली बार इसको चैलेंज किया गया गुजरात हाई कोर्ट में। गुजरात हाई कोर्ट में यह कहा गया कि ये जो स्टेट की कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने का राइट था, स्टेट के पास जो पावर थी वो सेंटर ने, पार्लियामेंट ने ले ली है इस अमेंडमेंट के बाद। दूसरी बात यह कहा गया कि अगर ये अमेंडमेंट पार्लियामेंट करना चाहती थी तो हमसे 368 क्लॉज 2 के चलते पूछना चाहिए था, रेटिफिकेशन लेना चाहिए था one half of the states को। यहाँ पे आप देखेंगे एंट्री 32 जो है लिस्ट 2 की, वो क्लियरली मेंशन करती है कि स्टेट्स के पास पावर है कोऑपरेटिव्स को बनाने की। तो सेवन शेड्यूल बात करता है फेडरलिज्म की, सेवन शेड्यूल बात करता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स की, डिवीजन ऑफ पावर्स की। इसी को हम कहते हैं कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कैसे पता चलता है कि उसमें क्वासाई फेडरल नेचर है, वो पता चलता है आपको सेवेंथ शेड्यूल से। तो अब सेवेंथ शेड्यूल की जो सेकंड लिस्ट है जो कि स्टेट की पावर्स बताती है, उसकी एंट्री 32 ये कहती है कि स्टेट के पास पावर है co-operative societies को फॉर्म करने की, रेगुलेट करने की। लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद 2011 के 97th अमेंडमेंट के बाद पार्ट नाइन बी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में इंसर्ट किया गया और ये सारी की सारी जो पावर्स हैं ये सेंटर अपने पास ले गया। यही जो था वो मियर बोन ऑफ कंटेंशन बन गया, यहीं एक क्राइसिस आ गई और हाईकोर्ट में इसी बात को चैलेंज किया गया कि बिना स्टेट रेटिफिकेशन के इस तरह के अमेंडमेंट जो है वो पास नहीं हो सकते। अगर हम क्लॉज थर्टी एट क्लॉज टू को इन डिटेल पढ़ें तो यहाँ क्लियर मेंशन है कि अगर कोई भी अमेंडमेंट करना है कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 368 के चलते और उसमें आपको लिस्ट सेवेंथ की किसी पावर को चेंज करना है, मॉडिफाई करना है, ऐड करना है, डिलीट करना है, तो सेवन शेड्यूल को अगर आपको अमेंड करना है तो आपको यहाँ पे स्टेट्स का रेटिफिकेशन जो है वो लेना पड़ेगा। जो भी पार्लियामेंट बिल पास करेगी, जो भी लॉ पास करेगी, वो one half of the states जो है वो रेटिफाई करेंगी रिजोल्यूशन द्वारा, मतलब सिंपल मेजोरिटी द्वारा स्टेट्स उसको पास करेंगी। और यहाँ पे 97th अमेंडमेंट 2011 में जैसा कि हमें पता है nineteen one C right to form cooperatives add किया गया था, साथ ही साथ एक डीपीएसपी 43 बी ऐड किया गया जिसमें स्टेट को ये डायरेक्शंस दिए गए कि स्टेट जो है वो co-operative societies को स्टैब्लिश कराएगी, उनकी वर्किंग को मैनेज करेगी। साथ ही साथ पार्ट नाइन बी पंचायत और म्यूनसिपैलिटीज के बाद ऐड किया गया 243 ZH से लेकर 243 ZT तक। उसमें पूरे प्रोविजंस दिए गए कि कैसे कोऑपरेटिव्स बनेंगी, कैसे उनको मैनेज किया जाएगा, कितने बोर्ड मेंबर्स होंगे। साथ ही साथ यहाँ पे स्टेट लिस्ट में भी ये चेंजेस किए गए कि जो कोऑपरेटिव्स बनाने की पावर है वो सेंटर के पास भी आ गई, मतलब सेंटर के पास डायरेक्शन देने की पावर आ गई। तो अल्टीमेटली यहाँ पे ये कहा गया कि स्टेट लेजिस्लेचर जो है वो कोऑपरेटिव्स बनाएगी, 20 से ज्यादा वो नंबर्स नहीं, इक्कीस से ज्यादा वो डायरेक्टर्स नहीं रख सकती, इतनी सीट्स उसको रिजर्व रखनी होगी, इतने समय का एक उसका बोर्ड बनेगा। तो आइडिया बस ये है कि यहाँ पे सेंटर जो है उसने डायरेक्शन की पावर्स ले ली कि सेंटर जो है वो डायरेक्ट करेगा स्टेट को और बताएगा कि कितना, किस किस तरह से आपको कोऑपरेटिव्स को बनाना है, किस तरह से आपको कोऑपरेटिव्स को मैनेज करना है, कितने मेंबर्स कोऑपरेटिव्स में होने चाहिए। तो ये सारी बातें यहाँ पे बोन ऑफ कंटेंशन बनी और इसी को चैलेंज भी किया गया। तो स्टेट लेजिस्लेचर पे एक एक बाउंडेशन आ गई कि मैक्सिमम नंबर जो है वो वो कॉन्स्टिट्यूशन ने फिक्स कर दिए, इलेक्शन कैसे होगा ये कॉन्स्टिट्यूशन ने फिक्स कर दिया, फाइनेंशियल अकाउंट्स कैसे मैनेज किए जाएंगे सब कुछ फिक्स कर दिया गया। साथ ही साथ कैसे ऑफेंसेस बनेंगे उनको पार्ट नाइन बी में डाल दिया गया। तो अल्टीमेटली स्टेट लेजिस्लेचर को बस डायरेक्शन दे दिया गया कि आपको कोऑपरेटिव्स फॉर्म करना है, फॉर्मेशन ऑफ कोऑपरेटिव्स होना है पार्ट नाइन बी के अकॉर्डिंग। यहीं पे बोन ऑफ कंटेंशन बनता है जब आर्टिकल, जब आप देखेंगे शेड्यूल सेवन की जो लिस्ट टू का एंट्री थर्टी टू है, वहां क्लियर मेंशन था आप अपने कॉन्स्टिट्यूशन को 2011 से पहले देखेंगे तो वहां क्लियर मेंशन था कि स्टेट के पास पावर्स हैं कोऑपरेटिव्स बनाने की, लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद ये पावर्स रही स्टेट के पास, लेकिन डायरेक्शन इनको सेंटर देने लगा। सेंटर ने कहा कि इसी दौरान इसी कॉन्स्टिट्यूशनल मैनर में आपको ये कोऑपरेटिव्स जो हैं वो फॉर्म करने पड़ेंगे। देखो प्रॉब्लम ये नहीं है कि कोऑपरेटिव्स जो फॉर्म करने की पावर है वो स्टेट से ले ली गई या डायरेक्शनल पावर सेंटर के पास चली गई। यहाँ पे मुद्दा ये आ रहा है कि प्रोसीजरल एम्बिग्यूटी आती है, मतलब जब कॉन्स्टिट्यूशन के 368 क्लॉज 2 में क्लियर मेंशन है कि ऐसा कोई भी अमेंडमेंट अगर पार्लियामेंट करेगी तो उसको स्टेट से पूछना पड़ेगा, तो कोर्ट ने यही पूछा कि आपने स्टेट से ये बात क्यों नहीं पूछी। कोर्ट ने इसके लिए एक पुराना एग्जाम्पल भी दिया। कोर्ट ने कहा जब सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हमने ऐड किया था, आपने ऐड किया था पार्लियामेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन में, तब भी आप लोगों ने स्टेट से पूछा था, तो फिर जब आप पार्ट नाइन बी ऐड कर रहे हो तो आप स्टेट से क्यों नहीं पूछ रहे। हाई कोर्ट ऑफ गुजरात ने यह कहा कि एक तरह से जो स्टेट्स की पावर्स हैं वो आप शिफ्ट कर रहे हो कॉन्करेंट लिस्ट में और यूनियन लिस्ट में, मतलब आप स्टेट्स की पावर को कर्टेल कर रहे हो। यहाँ पे यह भी कहा गया, देखो क्लियरली हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो प्योरली फेडरल नहीं है, क्वासाई फेडरल है, बट उस क्वासाई फेडरलिज्म के चलते भी जो स्टेट्स के पास पावर है वो आप स्टेट से नहीं ले सकते अनलेस आप जो रूल लिखा है 368(2 में रेटिफिकेशन का वो फॉलो करो। अब सेंटर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट में क्या कहा, देखो ये सब हुआ था गुजरात हाई कोर्ट में। फिर गुजरात हाई कोर्ट ने कहा कि पार्ट नाइन बी जो है वो नल एंड वॉइड है, उसको हटा दिया जाए। अब गुजरात हाई कोर्ट की 2013 की जजमेंट को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया और सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट ने कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखो कॉन्स्टिट्यूएंट पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास है, तो अल्टीमेट पावर तो पार्लियामेंट के पास ही रहेगी। दूसरी बात है नाइन बी से स्टेट लेजिस्लेटिव पावर में कोई चेंजेस नहीं आ रहे, स्टेट लेजिस्लेटिव पावर में किसी भी तरह का इशू नहीं हो रहा, स्टेट के पास अभी भी पावर्स हैं, अभी भी जो कोऑपरेटिव्स बनाने की पावर है वो स्टेट के पास ही रहेगी, कोऑपरेटिव्स चलाने की पावर स्टेट के पास ही रहेगी। तो हमने बस एक, एक डायरेक्शन ले डाउन कर दिया, हमने एक प्रोसीजर दे दिया है, बस हमने पार्ट नाइन बी में प्रोसीजर दे दिया है, हमने कोई भी पावर जो है स्टेट से नहीं ली है। तो ये दो बातें तो बोली बोली, साथ में ये भी कहा कि अगर आर्टिकल 368 में हम प्रोसीजर से डेविएट होते हैं, सेंटर ऐसा कह रहा है सुप्रीम कोर्ट को कि अगर हमने प्रोसीजरल डेविएशन किया है तो वो वायलेशन नहीं है बेसिक स्ट्रक्चर का। हाँ, अगर हम सब्सटेंशियल डेविएशन करते हैं, मतलब हम लॉ को अपनी तरफ मोल्ड कर लेते, तो वो हो सकता था कि गलत है, लेकिन यहाँ पे तो हम प्रोसीजरली डेविएट हुए हैं तो उसमें जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो कहीं से भी डेविएट या कहीं से भी वायलेशन उसका नहीं हुआ है। तो ये सारी बातें सेंटर ने सुप्रीम कोर्ट को बताई। Despite of the fact supreme court नहीं मानने को तैयार था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम यहाँ पे सब्सटेंशियल लॉ नहीं देख रहे, हम प्रोसीजरल लॉ देख रहे हैं, और प्रोसीजर ये कहता है कि आर्टिकल 368 में आपको स्टेट से पूछना चाहिए था, ठीक है, बिना परमिशन लिए या बिना स्टेट्स के रेटिफिकेशन के आप ये नहीं कर सकते। इसलिए हम इस पूरे के पूरे क्राइटेरिया को, इस पूरे पूरे पार्ट नाइन बी के इस प्रोविजन को नल एंड वॉइड ठहरा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप स्ट्रक्चर, आप बेसिक स्ट्रक्चर वॉइड को इन्फ्रिंज कर रहे हैं, अगर आप प्रोसीजरल कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोसीजर्स को फॉलो नहीं कर रहे, आप लॉ पास करते समय जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है उसको फॉलो नहीं करते, आप फेडरलिज्म के कॉन्सेप्ट को इन्फ्रिंज करते हैं, क्योंकि हमने देखा कि बेसिक स्ट्रक्चर की डेफिनेशन में फेडरलिज्म भी एक इंपॉर्टेंट फीचर आ गया, सेंटर स्टेट रिलेशंस भी इंपॉर्टेंट फीचर आ गया। तो अगर आप इसको इन्फ्रिंज कर रहे हैं तो भी हम यही मानेंगे कि आपने सेंटर ने बेसिक स्ट्रक्चर को इन्फ्रिंज किया है। तो इन सारी बातों के साथ कोर्ट ने फाइनली यही जजमेंट दिया कि हम ये बात बिल्कुल समझते हैं कि यहाँ पे कोऑपरेटिव्स को बनाने की पावर आपने अपने पास नहीं ली, अभी भी आपने स्टेट्स के पास ही रखी हुई है, लेकिन हाँ अब कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू आप स्टेट को डायरेक्शन दे रहे हैं कि किस तरह से कोऑपरेटिव्स बनाई जाएंगी, इसलिए हम इस पूरे के पूरे पार्ट नाइन बी के इस चैप्टर को null and void, null and void declare कर रहे हैं। अच्छा, इसमें ना कोर्ट ने एक और केस को भी प्रेफर किया, builders association versus union of India. यहाँ पे कोर्ट ने यही कहा कि देखो अगर कोई चीज एंट्री, एंट्री टू की एंट्री किसी भी एंट्री में लिखी है, let, let us say entry 32 में लिखी हुई है लिस्ट 2 के सेवन शेड्यूल के, और अगर, जो अगर पार्लियामेंट उसमें कोई चेंज करना चाहती है, let us से पार्लियामेंट किसी भी सब्जेक्ट को अगर एंट्री 2 से या लिस्ट 2 से उठा के let us से उसको लिस्ट 1 में डालना चाहती है, लिस्ट 3 में डालना चाहती है, जैसे कि सेवन शेड्यूल में 3 लिस्ट है, सेकंड लिस्ट स्टेट लिस्ट की है, तो अगर स्टेट से उठा के सेंटर में डालना है या स्टेट से उठा के कॉन्करेंट में डालना है तो वहां पे 368 क्लॉज 2 के प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ेगा। और अगर पार्लियामेंट ऐसा फॉलो नहीं करती है, इस, इस प्रोसीजर को फॉलो नहीं करती है, तो हम यहाँ पे मानेंगे कि पार्लियामेंट ने कॉन्स्टिट्यूशनल डायरेक्शन को ब्रीच किया है, पार्लियामेंट ने लॉ पास करते समय कॉन्स्टिट्यूशन को ध्यान में नहीं रखा, और ऐसे केस में हम इस, इस लॉ को नल एंड वॉइड कर देंगे। तो ये सारी बातें पहले बिल्डर्स एसोसिएशन केस में कहा गया था, उसी चीज को कोर्ट ने रिआइटरेट किया, कोर्ट ने क्लियर बोला कि जब कोई चीज एंट्री 32 लिस्ट 2 में मेंशन है और वो स्टेट की पावर है, तो पार्लियामेंट बिना स्टेट से रेटिफाई किए उसको टेक ओवर नहीं कर सकती। ठीक है, इनफैक्ट कोर्ट ने यहाँ पे साइट किया कि 243 ZI जब, जब इंसर्ट किया गया था तो वहां क्लियर लिखा गया था कि एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव पावर जो 32 में स्टेट लेजिस्लेचर के पास है ये सीवियरली कर्टेल्ड रहेगी और ये पार्ट नाइन बी के हिसाब से ही काम करेगी। तो अल्टीमेटली यही हुआ कि जो एंट्री 32 में जहां क्लियर मेंशन है कि स्टेट के पास पावर है कोऑपरेटिव्स बनाने की, ये पावर जो है एक तरह से शिफ्ट हो गई पार्लियामेंट के पास या सेंटर के पास। और अगर ऐसा कोई भी स्टेट लॉ है वो इस 97th अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग काम नहीं करता तो ये अमेंडमेंट आने के एक साल के अंदर अंदर वो स्टेट लॉ अपने आप खत्म हो जाएगा। तो टेक्निकली स्पीकिंग आइडिया यही हुआ कि पार्लियामेंट ने कोऑपरेटिव्स बनाने की जो पावर है वो अपने पास ट्रांसफर करा ली इस अमेंडमेंट के थ्रू, और इसीलिए इसको बार बार इसको चैलेंज किया गया पहले गुजरात हाई कोर्ट में और फिर फाइनली ये सुप्रीम कोर्ट तक केस पहुंचा। तो क्लियर मेंशन है, कोर्ट ने क्लियर कर दिया है कि इस तरह का कोई भी Constitutional Amendment अगर आप लाओगे तो आपको स्टेट से रेटिफिकेशन लेने की जरूरत है। इसलिए कोर्ट ने अपनी जजमेंट में क्लियर बोला कि प्रोसीजरल एस्पेक्ट को देखते हुए हम पार्ट नाइन बी को के इस क्लॉज को, पार्ट नाइन बी के इस, इस मैटर को वायलेशन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर पे नल एंड वॉइड हेल्ड करते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ चीजें जो हैं कोर्ट ने छोड़ दी। सबसे पहला कोर्ट ने छोड़ा मल्टी स्टेट co-operative societies का क्लॉज। कोर्ट ने कहा ये जो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी का क्लॉज है ये रहेगा क्योंकि वो पावर तो सेंटर के पास ही है। अगर आप एंट्री 44 देखोगे लिस्ट 1 की यूनियन लिस्ट में, तो वहां पे क्लियर मेंशन है कि यूनियन ऑफ इंडिया के पास पावर है कि वो, उसके पास एक लेजिस्लेटिव पावर है कि वो मल्टी स्टेट co-operative societies को स्टैब्लिश करा सकती है अक्रॉस द country. इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन में, अ, जो नाइन बी में जितना भी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी वाला पार्ट है वो कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन नहीं किया। Rest of the 97th amendment जो है पूरा का पूरा पार्ट नाइन बी जो बाकी बचता है इस मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव के अलावा, वो सब कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिया। तो यही अब मैटर फाइनली। तो इस तरह से आप जानेंगे कि 97 अमेंडमेंट जो है जिसको 2011 में ऐड किया गया था, उसके थ्रू आप देखेंगे नाइनटीन वन सी ऐड किया गया था, 43 ऐड बी ऐड किया गया था, इसको अब नल एंड वॉइड कर दिया गया है। हाँ, लेकिन हाँ ये अभी भी लिखा हुआ है कि फंडामेंटल राइट अभी भी है लोगों का कोऑपरेटिव डिमांड करने का। तो प्रोसीजरल एस्पेक्ट पे याद रखिएगा इसको नल एंड वॉइड किया है, सब्सटैंटिव एस्पेक्ट पे इसको नल एंड वॉइड नहीं किया है। तो सब्सटेंस इसमें रहेगा ही, कोऑपरेटिव फॉर्म होती रहेंगी, स्टेट्स अपने हिसाब से कोऑपरेटिव्स को फॉर्म करेंगी और पा-, और पार्लियामेंट या सेंटर जो है वो उनको फोर्स नहीं करेगा इस अमेंडमेंट के थ्रू कोऑपरेटिव फॉर्म करने का। तो आशा करता हूँ टॉपिक आपको समझ में आया होगा। इस तरह के और जो जुडिशरी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो मैं लाता रहूंगा। जुड़े रहिए हमारे साथ। UPSC IAS pre cum mains के हमारे स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं फ्लैट 50% डिस्काउंट के साथ। studyiq डॉट कॉम या हमारे ऐप से आप इनको परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं अगले ऐसे किसी सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.